अच्छा, वीडियो शुरू करने से पहले बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट ले लीजिए। कल world cup के वार्म अप मैचेस शुरू हो गए, जिसमें न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को और बांग्लादेश ने श्रीलंका को हरा दिया है, जबकि साउथ अफ्रीका और अफगानिस्तान का वार्म अप मैच हो ही नहीं पाया।
क्या बात कर रहा है?
नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं raunak और आप देखना शुरू कर चुके हैं world cup स्पेशल रणतंत्र। क्या बात है, क्या बात है, बोलकर ही इतना मजा आ रहा है। World cup स्पेशल रणतंत्र चार साल से बोलने को ये तरस रहा था, जब से मार्टिन गप्टिल का वो सीधा थ्रो धोनी के स्टंप पर जाकर लगा था। वो स्टंप को नहीं, मेरे दिल को चीरते हुए निकला था। कई लोगों को लगता है कि धोनी ना भी आउट होते तो भी हम हार गए होते, लेकिन देखो आखिरी ओवर जिमी नीशम को फेंकना था और दुनिया में चाहे कुछ भी कोई कर ले, धोनी भाई की फिनिशिंग स्किल पर डाउट मत रखना। वो आखिरी world cup था जिसमें हम ट्रॉफी जीतने के सबसे बड़े दावेदार थे। उसके बाद दो world cup भी हो चुके हैं, लेकिन उसमें हम पहले से ही पिछड़े हुए थे। वैसे भी ICC Champions Trophy, ICC World Test Championship, ICC T twenty World Cup, ये सब आते हैं तो ICC ट्रॉफी के अंदर ही हैं, लेकिन जो रुतबा वनडे world cup का है उसका कोई जोड़ नहीं, कोई तोड़ नहीं। ये ट्रॉफी क्रिकेट का पिनाकल है। सबसे पहले यही आई थी और सबसे ज्यादा हर देश यही जीतना चाहता है। हमें ये वाली ट्रॉफी जीते हुए बारह साल हो गए और आज की वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि क्या हमारा बारह सालों का सूखा अब खत्म होगा या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं Team India का प्रीव्यू। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। आगे बढ़ते पहले बात करेंगे Team India के स्ट्रेंथ की। देखिए, एक नहीं कई सारी स्ट्रेंथ है, जिसमें से सबसे बढ़िया खबर है हर खिलाड़ी का फॉर्म में होना। गिल, Rohit Sharma, विराट कोहली, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह, सिराज, शमी, केएल राहुल, श्रेयस अय्यर, सारे टीम के बड़े नाम है और सबके सब ऐसी फॉर्म में है कि अकेले दम पर मैच जिता दे। दूसरी अच्छी बात यह है कि एक भी डिपार्टमेंट ऐसा नहीं है जहां पर टीम उन्नीस नजर आती हो। टॉप ऑर्डर बढ़िया, मिडिल ऑर्डर बढ़िया, तेज गेंदबाजी आला, स्पिन गेंदबाजी सुभान अल्लाह, यानी राहुल द्रविड़ ने सारे बॉक्स टिक कर रखे हैं और ऊपर से किस्मत भी हमारे साथ है। पिछले तीन world cup उस टीम ने जीते हैं जिसने world cup होस्ट किया और उस हिसाब से अब की बार world cup हम होस्ट कर रहे हैं। और पिछले दो world cup ऐसी टीम ने जीते हैं जो world cup से पहले रैंक में नंबर वन थी, क्योंकि हम अब की बार हैं, यानी आगे पीछे दाएं बाएं से उन्नीस नवंबर को अच्छा शगुन बनने के संकेत लग रहे हैं। अब सुन लो Team India की कमजोरी। सबसे बड़ी कमजोरी जो मुझे लगती है वो है लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज का ना होना। अगर हम ये मान के चलें कि ईशान किशन हमारी प्लेइंग इलेवन का हिस्सा नहीं होंगे तो टीम के पहले लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज रविंद्र जडेजा होंगे जो नंबर सात पर आएंगे। और जडेजा हमारी दूसरी समस्या भी है, जितने बढ़िया टी ट्वेंटी और टेस्ट में बल्लेबाजी करते हैं उतना बढ़िया फॉर्म उनका वनडे में नहीं है भैया। दो हज़ार तेईस में उन्होंने बारह इनिंग बल्लेबाजी करी है, वन एटी नाइन बनाए हैं। एक दिक्कत जो मुझे और लगती है वो है लोअर ऑर्डर बल्लेबाजों के पास बैटिंग स्किल न होना। ऑस्ट्रेलिया के पैट कमिंस, इंग्लैंड के सैम करन, पाकिस्तान के शाहीन अफरीदी, ये सब के सब ठीक ठाक बल्ला चला लेते हैं। ऐसा हम अपनी टीम के बारे में नहीं बोल सकते। इसी वजह से हमको नंबर आठ पर शार्दुल ठाकुर या अश्विन को खिलाना पड़ेगा। एक और कमजोरी तो नहीं कहेंगे, लेकिन चैलेंज जो Team India के सामने होगा वो ये कि इस world cup में सबसे ज्यादा ट्रैवल करने वाली टीम वही रहेगी। जाहिर सी बात है, हम अपने देश की टीम में तो हमको सबसे ज्यादा खिलाने की कोशिश करी गई है, लेकिन इस चक्कर में Team India पहले चेन्नई, फिर उसके बाद दिल्ली, फिर अहमदाबाद करते करते एक तरीके से पूरा भारत भ्रमण कर लेगी। अब हम जैसा सैलानी होता तो खुश होता, लेकिन टीम के लिए ट्रैवल से हुई थकान से निपटना काफी चैलेंजिंग होगा। अब बात करते हैं मेरे प्रिडिक्शन की। तो देखो, मैं यही चाहता हूं कि उन्नीस नवंबर को Rohit Sharma अपने हाथों में world cup की ट्रॉफी उठाएं, लेकिन मेरे चाहने से थोड़ी ना होता है। दो हज़ार और 19 में भी उठा ली होती अगर मेरे चाहने से उठाना होता तो, है कि नहीं? देखिए, ऐसा नहीं कि Team India के पास फायर पावर नहीं है, लेकिन पिछले दस सालों में वर्ल्ड क्रिकेट की सबसे बड़ी चोकर हमारी टीम है। ये कहते हुए मुझे बड़ा दुख हो रहा है। हम सेमीफाइनल और फाइनल में आकर मैच हार जाते हैं। क्या अब की बार फाइनल की सीढ़ी क्रॉस कर लेंगे? ये तो वक्त बताएगा, लेकिन Team India को टॉप फोर में तो आराम से पहुंचना चाहिए। वैसे Team India का आज पहला वार्म अप मैच भी इंग्लैंड के साथ गुवाहाटी में है। इस मैच के हाईलाइट्स लेकर कल हाजिर होऊंगा नई वीडियो के साथ। आपको क्या लगता है कौन सा बल्लेबाज फोड़ेगा? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। मुझे लगता है राहुल कमाल करेंगे गुवाहाटी में। आप अपनी प्रिडिक्शन कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ। कल की वीडियो में जिसका कमेंट सही हुआ वो पढ़ के बताऊंगा। फिलहाल जाऊंगा, चैनल सब्सक्राइब करके जाना, फेसबुक देख रहे हो तो पेज को लाइक करना। Thank you for watching. जय हिंद।